तो दोस्तों ये है boult cosmic R smartwatch और आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि कैसे आप सब boult cosmic R smartwatch में अपनी खुद की फ़ोटो को लगा सकते हो, यानी कि कस्टम वॉलपेपर कैसे सेट करते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपल वीडियो पर बने रहना और वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। तो इसके लिए आपको बोल्ट फिट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद उसका इंटरफेस कुछ इस टाइप से आ जाता है। तो यहाँ नीचे की साइड देखोगे तो यहाँ पे आप सबको वॉच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो हमने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से हमारा वॉच का सेटिंग ओपन हो जाता है। और यहाँ पे देख सकते हो हमें सबसे ऊपर में वॉच फेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो हमने सिंपल वॉच फेस वाले ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा वॉच फेसेस का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और यहाँ सबसे ऊपर देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे वॉच फेस इनबिल्ट होते हैं और यहाँ पे एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो हमने सिंपल एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मेरे नंबर वन पे एडिट का ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें ऑप्शन ऐसा कुछ आ जाएगा और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे सेलेक्ट पिक्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो हमने सेलेक्ट पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका जो गैलरी है हमारे फ़ोन का वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा गैलरी ओपन हो चुका है और यहाँ से हमने कोई भी पिक को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं इस वाले पिक को सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से आप अपने पिक को क्रॉप भी कर सकते हो, यानी कि छोटा या बड़ा, मतलब एडजस्टमेंट आप यहाँ से कर सकते हो। और एडजस्टमेंट करने के लिए आपको ऐसा स्लाइड करना होगा। तो यहाँ से आप इस सर्कल में जो है वो हिस्सा आपको वॉच पे शो करेगा। और वहाँ पे करने के बाद यहाँ पे आप सबको राइट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हमने इसके ऊपर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप सबको टाइम पोजीशन भी देखने को मिल जाता है। जैसे कि टाइम पोजीशन आप चेंज कर सकते हो, ऊपर या नीचे रखना है तो यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो टाइम है वो ऊपर या नीचे हो जाता है। तो यहाँ पे अपने आप अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टाइम के नीचे क्या चाहिए आपको, तो वो सारे ऑप्शन जैसे कि date, sleep, heart rate, step वगैरह कुछ भी वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ओनली टाइम रखना है और उसके बाद यहाँ पे बिलो टाइम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यानी कि टाइम के नीचे क्या रखना है अपने। तो ये सारी चीज़ें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट कलर, यानी कि जो वॉच टाइमिंग का जो कलर है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो, कोई भी colour, white, black, blue, yellow. तो यहाँ पे कोई भी कलर आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। और जब आप सारा कुछ सेलेक्ट कर लो उसके बाद यहाँ पे आप सबको ऊपर में कॉर्नर में सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे क्लिक करते आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, स्विचिंग बैकग्राउंड। और यहाँ वॉच पे भी आप सबको यहाँ पे लोडिंग देखने को मिल जाता है। और जैसे ये हंड्रेड परसेंट होता है आपका जो वॉच फेस है वो वॉच के ऊपर लग जाता है। तो यहाँ पे हम थोड़ा वेट करते हैं। तो कुछ टाइम जब तक वेट करते हैं, जब तक आप वीडियो को फटाफट से लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर दो, जब तक हमारा जो वॉच फेस है वो लोड हो रहा है। और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होने के बाद हमारा जो वॉच फेस है वो कम्प्लीटली हमारे वॉच पे लग जाता है। तो गाइस इस तरीके से आप सब boult cosmic R smartwatch पर अपनी खुद की फ़ोटो लगा सकते हो या अपनी खुद की कस्टमाइज वॉलपेपर को आप सेट कर सकते हो।
तो गाइस अगर आप सबको इस वॉच से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।